चांद और सूरज के रहस्यों का पता लगाने के बाद अब इस रो शुक्र ग्रह की ओर बढ़ने के लिए तयार है। अपने एक इंटरव्यू में इस रो चीफ S. सोमनाथ ने बताया कि शुक्रियान के पेलोड डेवलप हो चुके हैं। ये मिशन अपनी मन्जिल के काफी करी इस रो से पहले यूरोपियन एजनसी ने 2006 में वीनस मिशन, जापान ने 2006 में अकाट्सु की वीनस क्लाइमेट और्बिटर और नासा का पाकर सोलर प्रोब शुक्र ग्रह पर स्टडी कर चुका है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि शुक्र मिशन से भारतिय अंतरिक्ष इजनसी इस रो को क्या हासिल होगा? मिशन शुक्रयान के पीछे इस रो का क्या मोटिव है? शुक्र को प्रिथवी का जुड़वा ग्रह भी कहते हैं. शुक्र और मंगल की सनरचना प्रिथवी से मिलती जुलती है. लेकिन वहां जीवन क्यों नहीं है? ये जानने को पूरी दुनिया उत्सुक है। इस रो द्वारा मिशन शुक्रियान दिसंबर दो हजार चॉबीस में लॉंज किया जा सकता है। इसमें हाई रेजोल्यूशन, सिंथेटिक अपर्चर रडार और ग्राउंड पेनेट्रेटिंग रडार को सबसे जरूरी पेलोड बताया गया है। शुक्रियान मिशन के जरीए शुक्र के वायुमंडल में मौजूद रसायन, एसिड, दवा की रफ्तार, ज्वाला मुखी की स्थिती, सूर्य की किरणों के शुक्र पर प्रभाव और यहां की सनरचनाओं का पता लगाया जाएगा। इस रो शुक्रियान मिशन में चुनौति कम नहीं है। शुक्र सूरज के सबसे करीब है, इसलिए सबसे गर्म ग्रह भी है, यहां साट किमी। की उंचाई पर सल्फ्यूरिक एसिड के घने बादल हैं। ग्रह पर तेज हवाएं चलती हैं। इसकी सनरचना अभी तक समझ से बाहर है। नासा की रिपोर्ट के मुताब कि सूर्य का तापमान कितना रहता है। सूर्य हमारे सौर्य उर्जा में अर्बों वर्षों से मौजूद है। यह सोलर सिस्टम का एक महत्वपूर्ण अंग है। आकाश गंगा में कुल 20,000 करोड तारे हैं। इनमें से हमारे सौर्य उर्जा में स्थित सूर्य भी एक तारा सूर्य गैसों से बना एक गोला है। इन सभी ग्रहों की अपनी अपनी एक अलग खासियत है। कुछ ग्रह काफी गर्म, तो कुछ काफी अधिक ठंडे, इसमें कुछ ग्रह काफी गर्म, तो कुछ काफी अधिक ठंडे हैं। इसका कारण है किसी का सूर्य से अधिक दूर होना, तो किसी का अधिक पास होना। रंग बिरंगी दुनिया में कई रहस्य, अंतरिक्ष की इस रंग बिरंगी दुनिया में कई रहस्य छिपे हुए हैं. सौर मंडल में स्थित सभी ग्रह की अपनी एक विशेशता भी है. किस ग्रह को लेटा हुआ ग्रह कहा जाता है? ऐसा ही एक ग्रह है, जिसे अंतरिक्ष का लेटा हुआ ग्रह कहा जाता है। इस ग्रह का नाम अरून ग्रह, यूरेनस है। यह अपनी धूरी पर लगभग 90 डिगरी जुकाव के साथ घूमता है। इसलिए इसे लेटा हुआ ग्रह कहा जाता है। यूरेनस के चारों और चमकदार चीजें। नासा ने हाल ही में जेम्स वेब स्पेस टेलिस्कोप से यूरेनस की कुछ तस्वीरें ली गई हैं, जिसमें यूरेनस के चारों और चमकदार चीजें नजर आ रही हैं। 215 डिगरी है इस ग्रह का तापमान 215 डिगरी है। यहां शोलों से भी कोई फर्क नहीं पड़ता है। यहां इंसान भी बन जा यह प्रित्वी से चार गुना बड़ा है इसकी खोज 1780 में।